बच्चों, आज हम सिखाने वाले हैं आपको Multiplication Multiplication ठीक है? तो कैसे करते हैं Multiplication? हमारा पास है फाइव फोर Multiply किससे करना? थ्री से करना। तो हमारे पास ये वंस होता है, ये टेंस होता है, ठीक है? और ये Multiply का साइन होता है, ये किसका साइन होता है? Multiplication का। आपने टेबल में देखा होगा। तो अब क्या करना हमें, हमने पहले इसको, ये थ्री से वंस को क्या करना, Multiply टेबल बोलनी। तो अगर हम फोर की टेबल बोलेंगे थ्री इंटू फोर, अगर थ्री की टेबल फोर तक बोलेंगे तो कितना आता है? ट्वेल्व आता है। कितना आता है? ट्वेल्व। तो हमें यहाँ पे कितना लिखना पड़ेगा? टू लिखना पड़ेगा। यहाँ पे कितना लिखना पड़ेगा? टू, और कैरी यहाँ रखनी पड़ेगी। अब हमने थ्री की टेबल कहाँ तक बोलनी? थ्री की टेबल बोलनी फाइव तक। कितनी तक बोलनी? फाइव तक। तो थ्री फाइव ये कितना होता है? फिफ्टीन होता ना, होता है। लेकिन एक कैरी थी तो इसको जोड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा? सिक्सटीन। ये कितना हो जाएगा? सिक्सटीन। तो इस तरह हम Multiply कर सकते हैं। अब हमें फिर ये वन, ये टेन, फाइव की टेबल सेवन तक बोलनी। फाइव की टेबल कहाँ तक बोलनी है? सेवन तक। अगर मैं फाइव की टेबल सेवन तक बोलूँ तो फाइव सेवन या थर्टी फाइव होता है। कितना होता है? थर्टी फाइव। तो ये वंस इधर जो होता है हमारा फाइव, ये यहाँ पे आएगा और ये क्या होती है? कैरी होती है, ये टेंस के ऊपर चली जाती। अब फिर दोबारा हमने देखा कि हमारा सिक्स बच रहा, तो हमने फाइव की टेबल अब कहाँ तक बोलनी है? सिक्स तक बोलनी है। फाइव सिक्स कितना होता है? थर्टी। लेकिन हमारे पास कैरी कितनी थी? थ्री, तो इसके साथ थ्री प्लस, तो ये आ जाएगा थर्टी थ्री। अब हमारे पास कुछ है नहीं तो यहाँ पे हम क्या करेंगे? थर्टी थ्री लिख देंगे। इसी तरह का एक और क्वेश्चन हमने ले रखा है सिक्स। सिक्स का टेबल कहाँ तक बोलना है? ये मैंने बोले ये वन से, ये टेन से। सिक्स की टेबल हमें कहाँ तक बोलनी? फोर तक बोलनी। तो सिक्स इंटू फोर कर देंगे तो कितना आ जाएगा? सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर। तो ये राइट हैंड साइड है वंस, ये टेन, तो हमें फोर कहाँ लिखना है? यहाँ, और टू कैरी यहाँ। अब सिक्स की टेबल कहाँ तक बोलनी है हमें? सिक्स की टेबल बोलनी थ्री तक। कहाँ तक बोलनी? थ्री तक। तो सिक्स थ्री तक कितना होता है? एटीन। लेकिन हमारे पास कैरी कितनी थी? टू थी, तो हमने यहाँ टू प्लस किया तो ये कितना हो जाएगा? ट्वेंटी। कितना हो जाएगा? ट्वेंटी। तो इस तरह हम क्या एक डिजिट वाले Multiplication करते हैं। Thank you.